Hello friends, welcome to back my YouTube channel Chandrapratap academy. आज हम इस वीडियो के माध्यम से NCERT Math कक्षा नाइन्थ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं, उसके बारे में इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में क्वेश्चन को देखेंगे आसान ट्रिक के माध्यम से। निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल कीजिए, यानी निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक व्यंजक को सरल करना है। आपके सामने क्वेश्चन दिखाया जा रहा है, उसको सरल विधि से या सरल ट्रिक के माध्यम से इसको हल करना है, आसान ट्रिक के माध्यम से। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और Like share और सब्सक्राइब तो करना ही है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। पहला है थ्री तीन प्लस अंडर रूट तीन two plus two under root, यानी हमको इसको कैसे हल करना है, बहुत आसान ट्रिक के माध्यम से हल करना है। सबसे पहले हम यहाँ कर लेंगे हल कर लिख लेंगे। हल लिखने के बाद three plus under root three two plus root two हो गया। इसको हम क्या करते हैं, पहले इसका थ्री का हम क्या करते हैं, टू के साथ गुणा कर लेते हैं। बहुत आसान है, थ्री गुणे टू हो गया। इसके बाद हम क्या करते हैं, थ्री का गुणा हम क्या करते हैं, ये थ्री का गुणा हम टू के साथ करते हैं। तो यानी हम क्या करते हैं, थ्री का गुणा पहले टू के साथ करते हैं, यहाँ प्लस लिख लेते हैं। प्लस लिखने के बाद इसका गुणा हम थ्री का गुणा टू के साथ, तो यहाँ लिखेंगे रूट टू प्लस थ्री हो जाएगा। थ्री के बाद फिर करेंगे प्लस, आप क्या करेंगे, थ्री का हम टू के साथ गुणा करेंगे तो टू प्लस रूट थ्री हो जाएगा। अब थ्री का गुणा टू के साथ करेंगे तो यहाँ हो जाएगा three root plus root two हो जाएगा। आप चलो आप आगे देखते हैं, यानी कि इसको हम समझ लेंगे एक बार फिर। थ्री का गुणा टू के साथ कर लिए, फिर थ्री का गुणा टू के साथ करते हैं तो टू रूट प्लस थ्री हो जाएगा। इसकी बात खत्म हो गई। अब इसकी बात करते हैं, थ्री की गुणा, थ्री का थ्री का गुणा टू के साथ करते हैं तो हम इसमें भी लिख लेते हैं टू गुणे अंडर रूट थ्री। अब थ्री है और टू है तो थ्री का थ्री प्लस थ्री, अरे सॉरी सॉरी भैया, यहाँ गुणा का चिन्ह होगा, ठीक है, ध्यान में रखिएगा, तो थ्री गुणे टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसको हम क्या करते हैं कि ध्यान से हम देख लेते हैं, तो यानी तीन गुणे दो, थ्री गुणे टू, टू गुणे थ्री और टू गुणे अंडर रूट थ्री और थ्री गुणे टू। अब हम इसका गुणा कर लेंगे, तीन का और दो के साथ गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, छह आ जाएगा। तीन का तीन दूनी छह हो जाता है, प्लस देखिए रूट टू है और ए रूट थ्री है, रूट टू और गुणे थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री रूट टू प्लस, अब इसका हो जाएगा root two root three plus, अब तीन इसको इसमें क्या है, थ्री है और टू है, तो इसका मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, three two three two one जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, यानी रूट सिक्स। इसका आंसर यही करेक्ट हो जाएगा, यानी कि थ्री टू जा सिक्स और टू है तो रूट थ्री पहले आ जाएगा, रूट टू बाद में आएगा, इसमें टू पहले आ जाएगा, रूट थ्री बाद में आएगा, और इसमें थ्री और टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि रूट रूट दोनों दोनों संख्याओं में जब रूट का चिन्ह लगा होता है तो हम क्या करते हैं, गुणा कर सकते हैं। तो हमको इसमें रूट चिन्ह लगा है तो इसलिए हम गुणा कर देंगे, तो तीन का थ्री का और टू का गुणा करते हैं, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, या चाहे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, यानी हम कह सकते हैं कि इसको हम इसका करेक्ट आंसर ये होगा। इसका आसान ट्रिक के माध्यम से हम बता सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दूसरा है three plus under root three कोष्टक में बंद थ्री अंडर रूट थ्री। देखिए ये भी बीच से आप देखेंगे, आप देखिए इसमें प्लस लगा है और इसमें माइनस। अभी हम दो पहले क्वेश्चन में कर रहे थे दोनों में प्लस प्लस था, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन में प्लस और माइनस के चिन्ह भी दिया गया है, इसको ध्यान से देखिएगा। चलिए इसको हल करते हैं। सबसे पहले हल करते हैं तो हम क्या करते हैं, three plus three under root three, three minus under root three कर लेंगे। चलिए अब इसमें देखिए, अब इसको हम कोष्टक के बाहर रख लेते हैं तो ए थ्री ए थ्री समान है, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, तो ए थ्री और ए थ्री समान है तो आपको समझ में आना चाहिए। तो ए थ्री और ए थ्री समान है तो आप क्या कर सकते हैं, थ्री का वर्ग यानी कि प्लस माइनस माइनस होगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, आप इतना ध्यान में रखना है, प्लस माइनस माइनस होगा, ठीक है। कोष्टक आप हटा दीजिए, थ्री थ्री समान संख्या है तो थ्री का वर्ग लिख दिए, ठीक है।
अब क्या करते हैं, थ्री का वर्ग माइनस, जैसे इसमें देखिए ये भी रूट लगा है, इसमें भी रूट लगा है, कोष्टक में बंद है, तो हम इसको क्या करते हैं, थ्री रूट का स्क्वायर कर देते हैं, क्योंकि इसमें भी रूट लगा है और इसमें संख्या में भी रूट लगा हुआ है, तो हम ऐसे कर सकते हैं। अब क्या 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 कर सकते हैं, थ्री थ्री है तो अब हम क्या करते हैं, थ्री का दो, थ्री का वर्ग क्या होता है, थ्री का वर्ग होता है नाइन, तो हम कह सकते हैं थ्री का वर्ग क्या होता है, नाइन यानी नौ होता है, और इसमें रूट लगा है और रूट में संख्या वो भी वर्ग है, तो रूट लगा है तो इसका वर्ग नहीं होगा, तो यहाँ चिन्ह उतर आएगा माइनस, ये हो जाएगा थ्री हो जाएगा। अब क्यों, क्यों थ्री हो जाएगा, क्योंकि रूट लगा है तो रूट का हम वर्ग नहीं निकाल सकते हैं। जैसे हम थ्री का वर्ग निकालेंगे भी तो थ्री का वर्ग क्या हो जाएगा, छह ही होगा। तो जैसे हम थ्री का वर्ग निकालते हैं तो नौ होगा, तो नौ किसका वर्ग है, तीन ही क्या है, तो हम क्या कर सकते हैं कि इसको हम नौ का है तो तीन, नौ में तीन को घटा, अब जैसे नौ बड़ी संख्या होगी, प्लस संख्या है, नौ इसमें भी देखिए प्लस है, इसमें भी प्लस है, तो नौ प्लस है और माइनस तीन है, तो हम नौ को तीन से घटा देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा इसमें नौ में माइनस तीन घटाने पर छह, यानी हम कह सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, यानी कि हम कह सकते हैं कि इसका करेक्ट आंसर छह ही होगा। हम आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि three plus under root three, three minus under root three, तो अब देखिए थ्री थ्री क्या है, प्लस संख्या है, तो हम थ्री थ्री को हम लिख दिए, थ्री का वर्ग लिख दिए, ठीक है, वर्ग आपको पता ही है, और अंडर रूट थ्री का वर्ग, यानी अब इसमें रूट लगा है तो हमको इसको वर्ग निकालेंगे भी तो रूट चिन्ह है तो निकालने की कोई जरूरत नहीं, हम सिंपल से हम समझ सकते हैं ट्रिक के माध्यम से। तो थ्री का वर्ग हम थ्री ही होगा, तो थ्री में थ्री का वर्ग नाइन हो गया, तो थ्री का हम क्या करें, नाइन में थ्री घटाने पर हमारा सिक्स इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसी में अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन देख लीजिए, फाइव रूट प्लस टू का देखिए इसमें वर्ग दे दिया एक ही सवाल में। देखिए हर सवाल अलग अलग तरीके से भिन्न भिन्न की मान की है। अब इसको हल करते हैं, करते हैं, ये थोड़ी सी बड़ी है, इसको अच्छे से देखिएगा। अब इसमें पूछा है तो हम क्या कर सकते हैं कि सब दोनों को अलग, इसको और इसका वर्ग किया है तो हमने अलग कर, हम अलग कर देते हैं। तो रूट फाइव का वर्ग, फाइव का वर्ग प्लस रूट टू का वर्ग कर दें, प्लस टू गुणे फाइव गुणे रूट टू कर दें।
ए अब सूत्र के हिसाब से लग A square plus B square plus two A B ठीक है? तो अब हम क्या कर सकते हैं, इसको हम आसान ट्रिक के माध्यम से देख सकते हैं। तो जैसे हम क्या करते हैं, पाँच का वर्ग है तो हम क्या कर लेंगे तो यहाँ लिख लेंगे फाइव, पाँच का वर्ग फाइव पे आएगा, प्लस टू प्लस अब क्या हो गया टू और एक क्या हो गया पाँच दूनी दस, यानी फाइव टू जा टेन तो यानी क्या हो जाएगा रूट टेन हो जाएगा। अब इसे फाइव का जो फाइव में रूट लगा है तो फाइव का वर्ग क्या होगा, पाँच का वर्ग कितना होता है, ट्वेंटी फाइव होता है। आप इसको ध्यान में रखिए, फाइव का वर्ग जो होता है ट्वेंटी फाइव होता है, तो ट्वेंटी फाइव का वर्ग किसका है, ट्वेंटी फाइव पर फाइव का है, और टू का वर्ग कितना होता है, फोर होता है, तो कितना हो गया, टू हो गया, ठीक है। और टू और फाइव टू जा कितना हो गया, टेन हो गया, ठीक है। तो five plus two plus two का वर्ग टेन। अब हम क्या करेंगे, अब ये तीनों संख्याएँ हमारी कैसी हो रही है, प्लस हैं, तो हम क्या कर सकते हैं कि हम इनको जोड़ सकते हैं। जैसे देखिए, तो इसको हम क्या करें, सबसे पहले इसको फाइव और टू को जोड़ देंगे, सेवन प्लस टू की घात टेन, यही हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, यही हमारा आंसर होगा, यही इस सवाल का आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अंडर रूट पांच माइनस अंडर रूट दो कोष्टक फाइव प्लस रूट दो। अब देखिए इसमें भी कितना अच्छे सवाल है, बहुत आराम आसान ट्रिक के माध्यम से हम इसको भी हल कर सकते हैं। अब इसमें प्लस माइनस का चिन्ह दिया है तो हम इसको बहुत आसान ट्रिक के माध्यम से आराम से हल कर लेंगे। पांच का वर्ग, पांच का वर्ग minus plus minus minus two की घात वर्ग, अब टू की टू को भी और फाइव को भी कर लेंगे। अब देखिए पांच का वर्ग कितना आता है आपको भी पता है, पांच का पच्चीस होगा, अभी हम पढ़ रहे थे पांच का पच्चीस होगा, तो पांच पच्चीस किसका वर्ग है, तो हम यहाँ लिख देंगे पांच का है। दो किसका वर्ग है, चार का है, तो हम क्या लिख लेंगे, तो यहाँ माइनस चिन्ह लगे, पहले माइनस लिख लेंगे, और चार किसका वर्ग है, तो दो का वर्ग है, दो लिख लेंगे हम। तो चार पांच माइनस दो, अब क्या करते हैं तो हमको पता होना चाहिए कि पांच plus five minus two under root five और माइनस टू है, root root five plus root two है, तो हम क्या करते हैं, तो फाइव और फाइव है तो फाइव का वर्ग और टू का वर्ग कर लेते हैं, तो फाइव का वर्ग कितना होता है, पच्चीस होता है, और दो का वर्ग भी चार होता है। इसी तरह तो हम क्या करते हैं, फाइव माइनस टू बराबर तो हमारा थ्री आ जाएगा, जो थ्री हमारा क्या होगा, यही करेक्ट आंसर होगा। हम कह सकते हैं कि हमारे आपको वीडियो पसंद आया हो तो Like, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताएं। अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें दोस्तों। Thank you दोस्तों।